नमस्कार दोस्तों, देखिए मित्रों, आज हम पढ़ने वाले हैं सातवीं क्लास की जो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की पुस्तक है, उसमें हिस्ट्री का लास्ट चैप्टर है, अध्याय 21 लोक संस्कृति। और दोस्तों, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण चैप्टर है ये। इसमें राजस्थान के आर्ट कल्चर से संबंधित जो टॉपिक हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, काफ़ी हैं। तो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये चैप्टर बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इसलिए शुरू से लास्ट तक इस पूरे वीडियो को अच्छे से देखिएगा, एक एक पॉइंट को सुनिएगा। आपको निश्चित रूप से आपके एग्जाम में इस चैप्टर में से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। और इससे पहले जो आपको लास्ट में जो चैप्टर पढ़ाया था भक्ति और सूफी आंदोलन, उस चैप्टर में आपको एक जगह सूफी आंदोलन जो था, सूफी संत, उनके समय अमीर खुसरो की एक पुस्तक का नाम बताया था, जो कि बहुत महत्वपूर्ण पुस्तक है। आपको अमीर खुसरो की उस पुस्तक का नाम बताना है। उसमें अलाउद्दीन खिलजी के राजस्थान के जो भी अभियान थे उन सब का वर्णन है। तो वो पुस्तक का नाम क्या है वो आपको कमेंट करके लिखना है। तो आइए आज शुरुआत करते हैं। सबसे पहला है लोक संस्कृति। गौरवशाली अतीत, शक्ति, भक्ति, त्याग और तपस्या स्थली राजस्थान का जितना विविधतापूर्ण प्राकृतिक प्रवेश है, उतना ही सरल सजीला है इसका सांस्कृतिक वैभव। समृद्ध लोक संस्कृति के परिचायक तीज त्योहार, उमंग व उल्लास के प्रतीक मेले, आस्था और विश्वास के केंद्र यहाँ के उपासना स्थल, कहीं घूमर तो कहीं चंग की थाप पर गिंदड़, कहीं चक्री तो कहीं भवाई नृत्य के रोमांचक करतब, कहीं गैर नृत्य की गमक तो कहीं विद्युत गति का तेरा ताली, कहीं अलगोजे की मधुर तान तो कहीं सुरनाई, रंग बिरंगे राजस्थान की लूठी अनूठी सांस्कृतिक विरासत है यहाँ की लोक संस्कृति, जिसका आकर्षण देशी विदेशी पर्यटकों को यहाँ पर खींचे लाता है। तो क्या क्या आगे इसमें संस्कृति में, तो जैसे तीज त्योहार, यहाँ के जितने भी त्योहार हैं, मेले आ गए। इसके अलावा आस्था और विश्वास के जो केंद्र स्थल हैं यानी धार्मिक स्थल से हैं, कहीं घूमर तो कहीं चंग की थाप पर गिंदड़ जैसे यहाँ के नृत्य हैं, लोक नृत्य। इसके साथ ही वाद्य यंत्र वो सब इसमें आ जाएंगे। तो ये सब जो है ये यहाँ की कल्चर से संबंधित हैं। अब आता है प्रमुख शक्तिपीठ। क्या है? पगे पगे देव अने डगे डगे देवरन।
की लोकोक्ति को चरितार्थ करती राजस्थान की धरा कई लोक आस्था केंद्रों को समेटे हुए हैं। सदियों से ये आस्था स्थल मानव मन की अपूरित मनोकामनाओं को पूर्ण करते आए हैं। आ तो सुरगा ने शरमावे, इन पर देव रमण न आवे, इन रो जस नर नारी गावे। पंक्तियाँ राजस्थान की पवित्र धरा को भव्यता प्रदान करती हैं। देखिए ये जो पैराग्राफ हैं इनमें आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से लिखने वाला जैसा कुछ नहीं है। ये केवल बेसिक जानकारी बता रहा है कि क्या कल्चर में क्या है, संस्कृति क्या है, प्रमुख शक्तिपीठ के बारे में। तो अभी यहाँ आगे बताया जाएगा शक्तिपीठ के बारे में। ये तो आस्था स्थल के बारे में बता रहा है कि हर जगह जगह जो है वो आस्था स्थल है राजस्थान में, इतनी ज़्यादा लोगों में आस्था है, श्रद्धा है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि राजस्थान में ऐसे अनेक शक्तिपीठ हैं, उनमें से कुछ का वर्णन यहाँ पर किया जा रहा है। अब यहाँ से जो है वो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण है। सबसे पहले हम देवी के बाद जो बात करते हैं, लोक देवी देवताओं में आपने पढ़ा होगा कैला देवी। तो कैला देवी का मंदिर कहाँ पर है? करौली में। पूर्वी राजस्थान का प्रसिद्ध शक्तिपीठ कैला देवी करौली से लगभग 25 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। फिर कौन सा पर्वत है? त्रिकूट पर्वत। की सुरम्य घाटी में बना कैला देवी का भव्य मंदिर अपने शिल्प और स्थापत्य के कारण दर्शनीय है। ये कैला देवी जी के मंदिर में मूर्ति है जिनका चित्र यहाँ दिया गया है। कैला देवी महालक्ष्मी के अवतार के रूप में मानी जाती है। मंदिर के पीछे काली सिंध नदी बहती है। मंदिर में महालक्ष्मी तथा चामुंडा माता की प्रतिमाएँ स्थित हैं। सफेद संगमरमर से बना यह भव्य मंदिर अपनी लहराती लाल पताकाओं से सफेद और लाल रंगों के सम्मिश्रण का अद्भुत दृश्य प्रस्तुत करता है। लाल पताकाओं से ये झंडे की बात कर रहे हैं। कैला देवी के सामने हनुमान मंदिर है जिसे स्थानीय लोग लांगुरिया कहते हैं। देखिए यहाँ जो गीत गाए जाते हैं उन गीत को लांगुरिया गीत कहते हैं। तो लांगुरिया या मंदिर को भी कहा गया है। और जो गीत गाए जाते हैं ये क्वेश्चन कई बार आ, आ चुका है एग्जाम में। माताजी का नाम लिख करके कि जैसे जो कैला देवी हैं तो वहां भक्तों के द्वारा कौन से गीत गाए जाते हैं, तो उन गीतों कहते हैं लांगुरिया। कैला देवी करौली के यदुवंशी राज परिवार की कुल देवी है। चैत्र मास के नवरात्र के दौरान यह आस्था स्थल सजीव हो उठता है। इन दिनों हजारों की संख्या में सुहागिन स्त्रियां अपने पारंपरिक वेशभूषा में मां कैला देवी की पूजा अर्चना करने और अपने सुहाग की मंगल कामना के लिए आती है। इन दिनों लगने वाले मेले का और प्रमुख आकर्षण है लांगुरिया नृत्य।
अलगोजों की धुनों पर लांगुरिया गीत गाते युवक युवतियों की टोलियाँ मेले के वातावरण को और भी भक्तिमय कर देती है। देवी के चमत्कारों के बारे में आज भी अनेक जनश्रुतियाँ या जैसे कहानियाँ, कथाएँ जो है वो प्रचलित है। तो दोस्तों, अब इसमें आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ़ व्यू से जो कौन कौन सा पॉइंट आपको लिखना है क्या क्या लिखना है कैला देवी के बारे में, कि पूर्वी राजस्थान का एक प्रसिद्ध शक्तिपीठ है। कहाँ पर है कैला देवी का मंदिर? करौली। इसके बाद किस पर्वत पर है? त्रिकूट पर्वत पर। किसके अवतार के रूप में मानी जाती है? महालक्ष्मी के अवतार में। कौन सी नदी बहती है? काली सिंध। और मंदिर में किन की प्रतिमाएँ हैं? महालक्ष्मी और चामुंडा माता की प्रतिमाएँ। ये आपको लिखना है। इसके साथ ही केला देवी के सामने हनुमान मंदिर है, जिसे स्थानीय लोग लांगुरिया कहते हैं। लांगुरिया नृत्य किया जाता है, लांगुरिया गीत गाए जाते हैं। और ये कब यहाँ मेला जो बढ़ता है? चैत्र मास के नवरात्र के दौरान। तो ये हो जाएगा। और किन की कुल देवी है? तो यहाँ के जो यदुवंशी राज परिवार की जो है करौली के, उनकी ये कुल देवी है। इसमें लिखने वाले जो पॉइंट है वो यही है। अब नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट आता है जमवाय माता के बारे में। तो जमवाय माता का प्रसिद्ध शक्तिपीठ जयपुर से लगभग 33 किलोमीटर पूर्व की दिशा में जमवा रामगढ़ बाँध के निकट अरावली की सुरम्य पर्वतमाला के बीच एक पहाड़ी नाके पर स्थित है। यह जमवाई माता जी की मूर्ति है। देखिए, जमवाई माता का जब आमेर के शासक हमने पढ़े हैं तो उसमें कहीं ना कहीं यह निश्चित रूप से आया होगा कि आमेर के शासकों ने जमवाई माता के मंदिर का निर्माण करवाया था। इनकी क्या है? कुल देवी है। आमेर में कौन से राजवंश का शासन था? कछवाहा। तो कछवाहा राजवंश की जो कुल देवी है वो कौन सी है? जमवाई माता। और इनके मंदिर का जो निर्माण है वो रामगढ़ में करवाया गया था, इसलिए आज रामगढ़ को जमवाया रामगढ़ के नाम से भी जाना जाता है। पूरा नाम एक साथ ही लिया जाता है कि जमवाया रामगढ़। तो जयपुर के पास ही है, लगभग 30-35 किलोमीटर की दूरी के दौरान। तो यहाँ पर यह मंदिर का निर्माण करवाया गया था। जमवाई माता का पौराणिक नाम क्या है? जामवंती। पौराणिक मान्यता है कि जम्बूशैल या जम्बूगिरी नामक जिस पर्वत पर जमवाई माता का मंदिर स्थित है उसकी यात्रा व परिक्रमा अति पुण्य फलदायक होती है। इसमें लिखने वाला क्या है, ये पूरा पैराग्राफ पढ़ने के बाद में आपको बता दूँगा मैं। कुछ प्राचीन ख्यातों में उल्लेख है कि कछवाहा शासक दुलय राय, तो ये दुलय राय कौन थे? तो जो कछवाहा शासक हैं इनका मूल पुरुष, आदि पुरुष, प्रथम पुरुष किसको माना जाता है? दुलय राय जी को माना जाता है। इन्हीं का ही दूसरा नाम था तेजकरण।
हालाँकि वास्तविक जो इनका नाम था वो तेजकरणी था, और चूँकि ये सुंदर दिखते थे, बन ठन के रहते थे दुल्हे की तरह, तो इनको दुल्हे राय भी कहते थे। ये ग्यारह सौ सैंतीस ईस्वी के अंदर आते हैं और दौसा को अपनी पहली राजधानी बनाते हैं। यहाँ के जो बड़गुजर थे उनको पराजित किया इन्होंने, रामगढ़ के मीणाओं को पराजित किया, इनको रामगढ़ को अपनी दूसरी राजधानी बनाया, दौसा को पहली राजधानी बनाया। और उसके बाद में तो जो इनके मेन थे कछवाहा राजवंश के संस्थापक, अपने शत्रुओं से पराजित हो गया तो उसने देवी की आराधना की। दुल्हा राय जी के बारे में लिख रहे हैं, और जमवाई माता से प्रसन्न होकर उसे दर्शन दिए। देवी माँ के आशीर्वाद से दुल्हा राय ने पुनः शत्रु पर आक्रमण किया और युद्ध में विजय प्राप्त की। विजय प्राप्ति के बाद दुल्हा राय ने कुल देवी जमवाई माता का मंदिर बनवाया, जो अभी तक विद्यमान है। रामगढ़ में है, आप कभी देख के आना चाहे तो देख के आ सकते हैं, बहुत ही सुंदर मंदिर बना हुआ है। जमवाई माता श्रद्धालुओं की मनोती और मनोकामनाओं को और पूरा करने का ये ठीक है, ये पॉइंट आगे इसमें। देखिए मेन जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको इस पॉइंट में क्या लिखना है कि ये मंदिर एक तो है कहाँ, तो रामगढ़ में स्थित है जमवाई माता का मंदिर। और जमवाई माता का प्राचीन नाम क्या है, पुराणिक नाम है तो वो जामवंती है। जम्बूसेल या जम्बूगिरी नामक पर्वत, ये लाइन आपको लिखनी है। इसके अलावा किसके द्वारा निर्माण करवाया गया था, तो वो है आमेर के कछवाहा शासकों के द्वारा। कौन है? दुल्हा राय जी। और किसकी कुलदेवी है, किस राजवंश की, तो आमेर के कछवाहा राजवंश की जो है, जयपुर राजवंश की जो है वो ये कुलदेवी हैं। तो इस पूरे इतने पैराग्राफ में तीन चार लाइन जो है वो आपकी बनेगी मुश्किल से। तो ये कंप्लीट हो गया जमवाई माता का। नेक्स्ट जो माता जी हमें पढ़ना है वो है करणी माता। बीकानेर से करीब 30 किलोमीटर दूर देशनोक में मां करणी माता का मंदिर स्थित है। इस मंदिर में हजारों की संख्या में चूहे बिना डर के इधर उधर घूमते रहते हैं। तो इन चूहों को स्थानीय लोग काबा कहते हैं। देखिए करणी माता जी का मंदिर के बारे में, अब इनके बारे में क्वेश्चन आपसे किस प्रकार से पूछा जा सकता है कि करणी माता का जो मंदिर है वो कहाँ है, तो देशनोक में स्थित है। देशनोक कितना है? बीकानेर से लगभग 30 किलोमीटर। इन्हें चूहों की देवी के रूप में भी जाना जाता है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि चूहों की देवी के रूप में किसे माना जाता है, तो वो है करणी माता। इन चूहों को स्थानीय लोग काबा कहते हैं। देखिए इसमें थोड़ा सा चेंज है, ये लाइन लिखने में पॉइंट में, ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इन्होंने नहीं लिखा है, हालाँकि वैसे सही है लेकिन पूरी तरह से सही नहीं है। दरअसल यहाँ जो मंदिर में सफेद चूहे हैं, सफेद चूहे, उन सफेद चूहों को कहा जाता है काबा। और सफेद चूहे दिखना बहुत ही शुभ माना जाता है कि आपको अगर सफेद चूहा यहाँ मंदिर में जाने पर दिख गया तो समझिए आपकी जो भी मनोकामना, जो भी विश है वो निश्चित रूप से पूरी हो जाएगी। तो सफेद चूहों को काबा कहा जाता है।
यह करणी माता का चमत्कार माना जाता है कि हजारों की संख्या में चूहे होने पर भी यहाँ एक बार भी प्लेग नहीं फैला। करणी माता का मंदिर संगमरमर का बना हुआ है। करणी माता की मूर्ति के सिर पर मुकुट है और गले में माला है। ये करणी माता जी की मूर्ति है, बनी हुई है। भारत में ही नहीं अपितु विश्व के अकेले इस चूहों के मंदिर में, विश्व का एकमात्र मंदिर है जो चूहों का मंदिर के रूप में जाना जाता है, जहां चूहे चूहे हैं। में चैत्र माह की नवरात्रि और अश्विन माह की नवरात्रि में दो बार मेला पड़ता है। यह आपके सीधा का सीधा क्वेश्चन बन गया कि यहाँ पर मेला कब बढ़ता है या कब जो लोग हैं हजारों की संख्या में, लाखों की संख्या में यहाँ जाते हैं, तो चैत्र मास में और अश्विनी माह में। देखिए नवरात्रि दो बार आते हैं, एक तो कब आते हैं चैत्र मास में और दूसरे आते हैं अश्विनी माह में। तो दोनों बारी जो है यहाँ मेला बढ़ता है। यह माना जाता है कि देशनोक की नींव माता के द्वारा ही पड़ी थी। करणी माता के चमत्कारों के बारे में कई जनश्रुतियां प्रचलित हैं। अब आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इस पैराग्राफ में से आपको क्या-क्या लिखना है। पहला ये कि करणी माता जी का मंदिर कहाँ है, देशनोक में, और इन्हें किस नाम से जाना जाता है, चूहों की देवी के रूप में जाना जाता है। सफेद चूहों को क्या कहा जाता है, तो वो कहते हैं काबा। ये क्वेश्चन कई बार पूछा है इन्होंने आरपीएससी में या कोई भी एग्जाम है कि सफेद चूहों को क्या कहते हैं, काबा कहते हैं। और इसके अलावा मेला कब बढ़ता है, तो चैत्र मास की नवरात्रि और अश्विनी माह की नवरात्रि में दो बार यहाँ मेला बढ़ता है। तो ये तीन चार पॉइंट हैं जो इस पूरे पैराग्राफ में से आपको लिखने हैं। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं जीण माता के बारे में। जीण माता का मंदिर कहाँ है? सीकर में है, शेखावाटी। जीण माता शेखावाटी अंचल का एक प्रमुख शक्तिपीठ है। यह प्रमुख, यह प्रसिद्ध शक्तिपीठ अरावली पर्वतमाला के बीच सीकर जिले से लगभग 32 किलोमीटर दूर रेवासा में स्थित है। रेवासा धाम भी आप जिसको कहते हो, तो वो यही जीण माता जी का है। अब आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या पूछा जाएगा कि जीण माता जी का मंदिर कहाँ पे है? सीकर में। सीकर से भी अगर वो ज्यादा और अंदर पूछना चाहे कहाँ पर है? रेवासा में। सीकर से कितना दूर है ये? 32 किलोमीटर लगभग है। रेवासा धाम कहते हैं इसे। जीण माता जी को किसका अवतार माना जाता है? माँ दुर्गा का अवतार। ये आपके फिर से क्वेश्चन बन गया ये। और इनका असली जो पूरा नाम है वो है जयंती माला, जिनका अपभ्रंश कालांतर में जिन हो गया। तो ये भी आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। वो एग्जाम में पूछ सकता है कि जो जिन माता जी है इनका पूरा नाम क्या है, तो जयंती माला। और जो कि भविष्य में अपभ्रंश, अपभ्रंश क्या होता है? देखिए समय के साथ साथ जो शब्दों में बदलाव हो जाता है। जैसे मैंने आपको कल वाले वीडियो में एक पढ़ाया था कि सास बहू का एक मंदिर आता है कि नागदा में सास बहू का मंदिर है, बप्पा रावल के द्वारा बनवाया गया था।
अब वो सास बहू दरअसल सास बहू नाम नहीं है वास्तविकता में, वो नाम था सहस्त्र बाहु। और यही सहस्त्र बाहु नाम जो है ये समय के साथ अपभ्रंश होते होते, यानी समय के साथ बदलाव होते होते क्या कहलाने लग गया? सास बहू। लोगों ने पूछना शुरू किया होगा कौन सा मंदिर है नागदा में, कौन सा है, क्या सहस्त्र बाहु, सहस्त्र बाहु, सहस्त्र बाहु, सास बहू, सास बहू। तो सहस्त्र बाहु से चेंज होता होता क्या बन गया? सास बहू का मंदिर। लेकिन वहां ना कोई सास है ना कोई बहू है, किसका है? वो विष्णु का मंदिर है। तो इसी प्रकार से समय के साथ साथ नाम बदल जाते हैं। तो जयंती माला इनका वास्तविक नाम था, पूरा नाम, और कालांतर में क्या हो गया? जीर्ण, यानी जीर्ण माता। जीर्ण माता की अष्टभुजा की देवी है। मंदिर में देवी की सफेद संगमरमर की सुंदर और भव्य प्रतिमा प्रतिष्ठापित है। इस देवी का उल्लेख भागवत पुराण के नवें स्कंद में भी आया है। तो ये पॉइंट आप लिख सकते हैं इसमें, अष्टभुजा देवी है ये लिख सकते हैं। यह शक्तिपीठ हजारों वर्ष पुराना है और मंदिर का कई बार जीर्णोद्धार और पुनर्निर्माण हुआ है। मंदिर का सभा मंडप संगमरमर के चौबीस स्तंभों पर आधारित है। ये पॉइंट आप लिखना चाहे तो लिख सकते हैं। लोक मान्यता है कि चूरू जिले के धांधु गांव की चौहान राजकन्या ने अपनी भावज के व्यंग्य बाणों और और प्रताड़ना से व्यथित होकर सांसारिक जीवन छोड़कर आजीवन अविवाहित रहकर इस स्थान पर कठोर तपस्या की। चौहान राजकन्या के भाई हर्ष ने अपनी रूठी हुई बहन से घर वापस जाने के लिए बहुत विनय किया, पर वह नहीं मानी। तब हर्ष ने भी कठोर तपस्या करना शुरू कर दिया। धीरे धीरे जीर्ण ने मां दुर्गा का स्वरूप ले लिया और हर्ष भैरव के अवतार में प्रसिद्ध हुए। हर्ष और जीर्ण से संबंधित लोकगीत शेखावाटी में बहुत लोकप्रिय है। जीर्ण माता अष्टभुजा वाली महिषासुर मर्दिनी के रूप में भी जानी जाती हैं। ऐसी मान्यता है कि जीर्ण माता का मंदिर हस्तिनापुर से निर्वासन के बाद पांडवों द्वारा यहाँ बनवाया गया, तो ये मान्यता है। इस शक्तिपीठ पर चैत्र और अश्विन दोनों नवरात्रों में देश विदेश के श्रद्धालुओं की भारी भीड़ रहती है। तो अब इसमें लिखना क्या क्या है आपको, जैसे जीर्ण माता अष्टभुजा देवी है, कहाँ पर है? सीकर के रेवासा धाम में। इसके अलावा सभा मंडप जो है संगमरमर के चौबीस स्तंभों पर आधारित है। और सभा मंडप कौन सा बताया था आपको कल, जो मंदिर वाला आया था जहां मूर्ति रखी होती है अंदर, वो तो क्या था? गर्भगृह। फिर यहाँ बीच का जैसे आंगन टाइप जो होता है चौक, वो कहलाता है सभा मंडप। और जो एंट्री का होता है वो होता है प्रवेश मंडप या प्रवेश द्वार।
तो वो चौबीस स्तंभों पर है और ये एक लोक कथा है, तो इसके बारे में आप ध्यान में रखें। बाकी ये किन के रूप में भी जानी जाती है, तो महिषासुर मर्दिनी के रूप में भी जानी जाती है। इसके अलावा पांडवों के बारे में कहा जाता है कि जो उन्होंने इस मंदिर का निर्माण करवाया निर्वासन के बाद, तो ये थोड़ी चीज़ें हैं, ये आप ध्यान में रखनी चाहिए आपको। तो ये आगे हो गया कंप्लीट। इसके अलावा देखिए एक पॉइंट, एक दो पॉइंट और हैं, वो भी आप ध्यान में रखना चाहिए, रख सकते हैं। जो मुगल बादशाह था औरंगजेब, तो औरंगजेब ने इस मंदिर में यानी जीण माता के मंदिर में चांदी का छत्र चढ़ाया था, तो ये भी आप ध्यान में रख सकते हैं। औरंगजेब ने यहां पर चांदी का छत्र चढ़ाया था जीण माता के मंदिर में। इसके बाद में देखिएगा नेक्स्ट जो माता है वो है त्रिपुरा सुंदरी। कहाँ मंदिर है इनका? बांसवाड़ा में है। और जो पूर्व मुख्यमंत्री है वसुंधरा राजे सिंधिया, वो इन्हीं की पूजा करती है। आपने कई बार देखा भी होगा न्यूज़पेपर वगैरह में, जिसमें कई बार जाती थी यहाँ पे। तो त्रिपुरा सुंदरी, इनका मंदिर कहाँ पर है? बांसवाड़ा से लगभग 19 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इस शक्तिपीठ की लोक में बहुत मान्यता है और ये वैदिक काल के समकक्ष मानी जाती है, यानी वेदों की रचना हुई उस समय 1500 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व। और जगत गुरु शंकराचार्य के प्रयत्नों से भारतवर्ष में शक्ति उपासना की जो लहर उठी, उसी के परिणाम स्वरूप देश में शक्ति पूजा का महत्व बढ़ा। इसी क्रम में बांसवाड़ा का शक्तिपीठ भी त्रिपुरा सुंदरी के नाम से प्रख्यात हुआ। राजस्थान के बांसवाड़ा डूंगरपुर क्षेत्र में यह देवी तीर्थ तरतई माता के नाम से जाना जाता है। तरतई शब्द त्रितई का अपभ्रंश है, जिसका अर्थ है त्रितो यानी तीन से युक्त। तो आपके इसमें कई तरह के क्वेश्चन बन गए। जैसे सबसे पहली बात तो यह है कि इन माता जी का मंदिर कहाँ है त्रिपुरा सुंदरी का, तो वो है बांसवाड़ा में। दूसरी बात, इसमें और किस नाम से भी इनको जाना जाता है, तो तरतई माता के नाम से भी इनको जाना जाता है। तो इस पूरे पैराग्राफ में ये दो तीन पॉइंट महत्वपूर्ण हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि इन माता के वर्तमान मंदिर का जीर्णोद्धार सर्वप्रथम बारहवीं शताब्दी में होने के कुछ उल्लेख मिलते हैं। मंदिर को वर्तमान भव्य स्वरूप देने का कार्य 1977 में प्रारंभ किया गया। इससे पहले यह देवी तीर्थ उमराई गांव के पास बीहड़ वन्य प्रदेश में झोपड़ी नुमा मंदिर के रूप में अवस्थित था। तो ये उमराई गांव भी आपको ध्यान में रखना है। वर्तमान मंदिर में गर्भगृह में काले पत्थर की माँ त्रिपुरा की अष्टादश भुजाओं वाली भव्य प्रतिमा प्रतिष्ठित है। सिंह वाहिनी राज राजेश्वरी त्रिपुरा की अठेरी भुजाओं में दिव्य आयुध है। तो कितने भुजाओं वाली मूर्ति है ये? अठारह भुजाओं वाली काले संगमरमर की मूर्ति है माँ त्रिपुरा सुंदरी की। तो ये आप जो है इसको पॉइंट को ध्यान में रखें। और ये गर्भगृह क्या होता है, ये जो लास्ट वीडियो था कला और संस्कृति जो स्थापत्य वाला था, उसमें आपको बताया था गर्भगृह कि जहां प्रतिमा स्थापित की जाती है उसे कहते हैं गर्भगृह। शाक्त ग्रंथों में श्री महात्रिपुर सुंदरी को जगत का बीज और परम शिव का दर्पण कहा गया है। तो ये जो पॉइंट है इसमें आपको ये जैसे नौ छोटी छोटी देवी मूर्तियां हैं, योगिनी की सुंदर मूर्तियां रहे, ये कोई एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं है। इसमें पांच पॉइंट आपको बताए हैं, वही महत्वपूर्ण है और वही आपको नोट्स के रूप में लिखने हैं। तो ये आपका कंप्लीट होता है टॉपिक। अब देखिएगा नेक्स्ट पॉइंट है इसमें कि कालिका पुराण के अनुसार त्रिपुर शिव की भार्या होने से इन्हें त्रिपुरा कहा गया है। तो त्रिपुर शिव की भार्या, भार्या से मतलब है पत्नी। तो किसके अनुसार? कालिका पुराण के अनुसार। तो इसलिए भी इन्हें त्रिपुरा कहा गया है। त्रिपुरा रहस्य आदि ग्रंथों में त्रिपुर सुंदरी की कथा उल्लिखित है। एक बार भंडासुर के उत्पात, ये कोई राक्षस है भंडासुर के उत्पात से जब जगत त्रस्त हो गया, तब देवताओं के आग्रह पर भगवती आद्याशक्ति त्रिपुरा सुंदरी के रूप में प्रकट हुई और उन्होंने समस्त आसुरी शक्तियों के साथ युद्ध करने आए। भंड दैत्य के साथ उनका भयंकर युद्ध हुआ और अंत में भगवती त्रिपुरेश्वरी ने उसे भस्म कर दिया। तो ये एक कहानी आती है, एक कथानक है। पंचाल समाज मां त्रिपुरा की कुल देवी के रूप में उपासना करता है। ये आपके लिए पॉइंट बहुत महत्वपूर्ण है। कौन सा? पंचाल समाज। चौदह चौखला पंचाल समाज ने यहां 2006 में स्वर्ण कीर्ति स्तंभ बनवाया और वर्तमान में समाज की देखरेख में भव्य मंदिर का निर्माण प्रगति पर है। तो ये इसमें कुछ मेन मेन पॉइंट हैं। अब हम बात करते हैं लोक वाद्य यंत्रों के बारे में। देखिए, वाद्य यंत्रों का एक वीडियो मैंने बना भी रखा है, आपको मिल जाएगा इसी यूट्यूब चैनल पे। लोक जीवन को सरस बनाने और उसमें नई ऊर्जा पैदा करने में वाद्य यंत्रों का महत्वपूर्ण योगदान रहा है। राजस्थान में पाए जाने वाले कतिपय लोक वाद्य यंत्रों की यहाँ जानकारी प्रदान की जा रही है। अब देखिएगा, अब आता है वाद्य यंत्रों का वर्गीकरण। तो वाद्य यंत्रों को चार भागों में बांटा गया है, अवनद्ध वाद्य यंत्र, घन, तत् और सुशिर। अवनद्ध कौन से होते हैं? जो कि चमड़े से युक्त होते हैं, जैसे ढोल वगैरह हैं, और इनको ठोक करके, पीट करके, इन पर प्रहार करके और इन्हें बजाया जाता है। तो अवनद्ध जो कि चमड़े से युक्त होते हैं। इसके बाद आता है घन, जो कि धातु से बने होते हैं, जैसे मंजीरा है, खड़ताल है, तासा है। अब जैसे मान लीजिए क्या है? थाली है। किसमें आएगी? घन वाद्य यंत्रों में, जो कि धातु से बने होते हैं, लोहा, पीतल, तांबा, जो भी धातु से बना हो। उसके बाद आता है तत्। तत्वाद्य यंत्र जो कि तार, अब जैसे सारंगी है, तंदुरा है, जंतर है, रावण हता है, ये सब इसमें आ जाएंगे तार में, इसमें तत्वाद्य यंत्र में। सुशिर वाद्य यंत्र कौन से होते हैं? फूंक से बजाने वाले, जैसे अलगोजा है, सहनाई है, पूंगी है, तुरई है, जैसे बांसुरी है तो वो फूंक से बजाई जाती है, तो वो किस में आ जाएगी? सुशिर वाद्य यंत्र में। हालांकि इनके अलावा और भी बहुत हैं, आठ आठ दस दस सभी में है, तो इसके लिए आप वो वीडियो देख लीजिएगा पूरा कंप्लीट। यहाँ एक राजस्थान की कला और संस्कृति नाम से जो हमने प्लेलिस्ट बना रखी है, उसमें राजस्थान के वाद्य यंत्र इस नाम से तीन वीडियो बने हुए हैं, कोई ज़्यादा बड़े वीडियो नहीं है। चारों की शॉर्ट ट्रिक है, इन चारों की कैसे किस में कौन कौन सा है, और यही एग्जाम में लगभग पूछे जाते हैं। तो इसमें पढ़ते हैं, सबसे पहला है इकतारा। किसका है? अवनद वाद्य यंत्र की बात कर रहा है, चमड़े से। यह प्राचीन वाद्य है। गोल तुम्बे में एक बांस फंसा दिया जाता है, तुम्बे का ऊपरी हिस्सा काट कर उस पर चमड़ा मढ़ दिया जाता है और बांस में छेद कर उसमें खूंटी लगाकर उसमें एक तार कस दिया जाता है और इस तार को उंगली से बजाया जाता है। यह वाद्य यंत्र एक हाथ से ही बजाया जाता है। मीराबाई एक तारा ही बजाती थी। तो इसमें सबसे पहला हो गया आपका एक तारा। हालांकि इसमें देखिए थोड़ी सी मिस्टेक है, इसमें जो दरअसल अवनद के अंदर यह है चमड़े से युक्त, तो इसमें एक तो ये भपंग और एक जो इक तारा है, ये दोनों दरअसल अवनद वाद्य यंत्र नहीं है। तार होते हैं तो तार से बजाए जाते हैं, तार लगे होते हैं और किसी सहायता से इनको बजाया जाता है। तो भपंग और इकतारा ये दोनों दरअसल तत्वाद्य यंत्र हैं। इसको फिर से आप ध्यान में रखिएगा, इसमें जो आरबीएससी की किताब में है ये गलत इनको टाइप हो गया इधर। भपंग और इकतारा ये दोनों अवध अवनद याद्य जो अवनद वाद्य यंत्र नहीं है, ये दोनों कौन से हैं? तत्वाद्य यंत्र हैं, इनमें तार लगे होते हैं। बाकी इसमें जो है वो सभी सही हैं। तो इकतारा हो गया, ये प्राचीन वाद्य यंत्र है और उसमें एक तार कस दिया जाता है, इस तार को उंगली से बजाया जाता है। यह वाद्य यंत्र एक हाथ से ही बजाया जाता है। मीराबाई जो है वो क्या बजाती थी? इकतारा। तो इकतारा कौन सा वाद्य यंत्र है? तत्वाद्य यंत्र है। इस पॉइंट को आप ध्यान में रखिएगा। आपके पास अगर बुक है ये तो यहां से इनको काट करके दोनों को इधर लिख देना, तत्वाद्य यंत्र में पांच नंबर और छह नंबर इस तरह ऐड कर देना। दूसरा आता है भपंग। यह वाद्य कटे हुए तुम्बे से बना होता है, तुम्बा जो होता है, इसके एक सिरे पर चमड़ा मड़ा होता है। चमड़े में एक छेद निकालकर उसमें जानवर की आंत का तार या प्लास्टिक की डोरी डालकर उसके सिरे पर लकड़ी का एक टुकड़ा बांध दिया जाता है।
वादक इस वाद्य को काख में दबाकर एक हाथ से उस पर डोरी या तांत को खींचकर या ढीला छोड़कर उस पर दूसरे हाथ से लकड़ी के टुकड़े से प्रहार करता है। अलवर क्षेत्र में विशेषकर मेव लोगों में यह वाद्य जो है ये काफी प्रचलित है। तो इकतारा और भपंग ये दोनों ही कौन से वाद्य यंत्र हैं? तत्वाद्य यंत्र हैं। ये दोनों हो गए आपके कंप्लीट। तीसरा आता है सारंगी। राजस्थान में सारंगी के विविध रूप दिखाई देते हैं। मीरासी, लंगा, जोगी, मांगणियार आदि कलाकार सारंगी के साथ ही गाते हैं। तो ये सब जातियां भी आपको ध्यान में रखनी है। सारंगी सागवान, केर अथवा रोहिड़ा की लकड़ी से बनाई जाती है। सारंगी के तार बकरे की आंत से और गज में घोड़े की पूंछ के बाल बंधे होते हैं। तो ये सारंगी के बारे में बहुत ज्यादा पूछा जाता है कि इसके बाल, तो देखिए जो सारंगी का जो तार है वो तो होते हैं बकरे की आंत के, और गज यानी जिससे वो बजाई जाती है वो किससे होते हैं? घोड़े की पूंछ के बाल होते हैं। सारंगी की तरह ही कामाइचा, सुरिंदा और चिकारा वाद्य यंत्र हैं। फोर्थ आता है तंदुरा। इसमें चार तार होने के कारण कहीं कहीं इसे चौतारा भी कहते हैं। यह पूरा लकड़ी का बना होता है। कामड़ जाति के लोग तंदुरा ही बजाते हैं। यह तानपुरे से मिलता जुलता वाद्य यंत्र है। तो तंदुरा में कितने तार होते हैं? चार तार, लकड़ी का बना होता है। कौन सी जाति के? कामड़ जाति के। फिर आता है जंतर। यह वाद्य वीणा की तरह ही होता है। वादक इसको गले में डालकर खड़ा खड़ा ही बजाता है। वीणा की तरह इसमें दो तुम्बे होते हैं। इनके बीच बांस की लंबी जो है वो नली लगी होती है, जिसमें कुल चार तार होते हैं। राजस्थान में यह गुजर भोपों का प्रचलित वाद्य है। देखिए यूट्यूब वगैरह पे इन सब वाद्य यंत्रों के वीडियो हैं। अगर आप इनमें सुनना चाहें तो जैसे यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं जंतर वाद्य यंत्र, तो आपको सैकड़ों वीडियो आ जाएंगे जो इस तरह से इनको बजाते हुए मिलेंगे। रावण हत्था बहुत ही मिठास है इसकी धुन में, तो रावण हत्था के भी आपको वीडियो मिल जाएंगे। तो आप अपना समय जो है इन चीज़ों में भी व्यतीत कीजिएगा, जिससे आप इनको बहुत प्रैक्टिकली जानेंगे। रावण हत्था भोपों का मुख्य वाद्य है वाद्य है। इसे बनाने के लिए नारियल की कटोरी पर खाल मढ़ी जाती है, जो कि बांस के साथ लगी होती है। बांस में जगह जगह खूंटियां लगा दी जाती है, जिनमें तार बंधे होते हैं। यह वायलिन की तरह गज से बजाया जाता है, जिसमें एक सिरे पर कुछ घुंघरू बंधे होते हैं। बजाते समय हाथ के ठुमके से घुंघरू भी बजते हैं। रावण हत्था की जो धुन है वो बहुत ही मिठास भरी होती है। इसको जरूर सर्च कीजिएगा, रावण हत्था यूट्यूब में सर्च करेंगे तो आपको इसमें कई वीडियो मिल जाएंगे। अलगोजा, यह फूंक वाद्य है। यह बांसुरी की तरह होता है। वादक दो अलगोजे मुंह में रखकर एक साथ बजाता है। एक अलगोजे पर स्वर कायम किया जाता है तथा दूसरे पर स्वर बजाए जाते हैं। तो अलगोजा है, ये मुंह में रख के बजाया जाता है। ये बांसुरी की तरह होता है इस प्रकार से, और मुंह में रख करके इसको बजाया जाता है।
ये देखिएगा, इसमें कई चित्र हैं, जैसे शहनाई का चित्र है, ये शहनाई बजाई जाती है। जो मांगलिक उत्सव होते हैं उनमें मांगलिक कार्यों में शहनाई का प्रयोग होता है। तो ये जो है ये शहनाई हो गया। फिर है सारंगी वाद्य यंत्र। ये आप देख रहे हैं कि ये इस तरह से सारंगी को बजाया जा रहा है, इस तरह से रख करके ये सारंगी बजाई जाती है। और ये है भपंग। तो भपंग के तार के देखिए इस तरह साइड में हाथ में जो बगल में है खाक में इसको दबा करके और यहाँ से पकड़ा जाता है, ये तार है, इस पर इसको बजाया जाता है। तो ये भपंग हो गया। इसके बाद देखिएगा ये है रावण हत्ता। तो ये आपको ढंग से इसमें चित्र में दिखेगा नहीं क्योंकि जो फोटो है इसमें सामने से ली हुई है रावण हत्ते की। ये रावण हत्ता है, ये नगाड़ा है और ये है कामायचा। तो इस तरह से कामायचा ये देखिए इस तरह से ये होता है। फिर ये यहाँ इसके तार लगे हुए हैं और इसे गज की सहायता से बजाया जाता है। फिर है मोरचंग। तो इसकी धुन बहुत ही मीठी होती है मोरचंग की। यूट्यूब पे जो है वो वीडियो आप ज़रूर सुनिएगा। बहुत से जो लोग इनको बजाने में निपुण होते हैं उन्होंने कई वीडियो इस पे बना रखे हैं। फिर आता है तुरही। तुरही ये देखिए तुरही की शेप में ही होती है ये, सुशिर वाद्य यंत्र है ये तुरही। फिर ये ढोल, अवनत वाद्य यंत्र हो जाएगा ढोल। फिर इसके बाद में जंतर वाद्य यंत्र है। ये देखिए दो इस तरह से बड़े इस पे ढोल की तरह ये बने होते हैं। और तो ये कैसा वाद्य यंत्र है, ये भी कौन सा है, तत्वाद्य यंत्र है, जंतर वाद्य यंत्र जो है। और इसे गले में डाल करके इस तरह से गले में पहन लिया जाता है और फिर इसको बजाया जाता है। साथ में नृत्य भी किया जाता है इसमें कई बार। फिर ये है पूंगी। और इसके अलावा अलगोजा, जो कि आपको मैंने बताया था बांसुरी की तरह होता है ये। फिर आता है तंदूरा, चंग। तो ये चंग जो होली वगैरह पे जो है ज़्यादातर चंग बजाए जाते हैं। ये भी ढोल की तरह अवनत वाद्य यंत्रों में एक होता है खंजरी। तो ये कई हैं, जंतर, पूंगी, खंजरी, तंदूरा, चंग, अलगोजा। फिर इसके बाद में देखिएगा मांदल, ये भी जैसे ढोलकी होती है उसकी तरह होता है मांदल। इकतारा, ये इकतारा है, जैसा कैसा है ये तत्वाद्य यंत्र होता है इकतारा।
एक तारा एक तार होता है, इसको धीरे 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 बजाया जाता है, जो भगवान की भक्ति वगैरह करते हैं ज़्यादातर, क्योंकि हल्का होता है, छोटा सा होता है तो कहीं भी इसको लेके जा सकते हैं साथ साथ में, तो इसको बजाते हुए भगवान की भक्ति करते हैं। बांकिया, ये बांकिया है, सुशीर वाद्य यंत्र में हो जाएगा। खड़ताल, ये भी भगवान की भक्ति करने वाले ज़्यादातर जो है वो खड़ताल बजाते हैं। तो ये मेन मेन जो है इसमें आपके वाद्य यंत्र हो गए। फिर इसके बाद में देखिएगा, फिर आता है शहनाई। यह एक मांगलिक वाद्य है। किसकी आकृति का? चिलम की आकृति का। यह वाद्य शीशम या सागवान की लकड़ी से बनाया जाता है। तुलना भी इन्होंने किससे की है? शहनाई की चिलम से। हालाँकि दिखने में होती चिलम की तरह ही है। मांगलिक जैसे शादी वगैरह होते हैं तो उनमें शहनाई बजती है। वाद्य के ऊपरी सिरे पर ताड़ के पत्ते की तुंती बनाकर लगाई जाती है और फूंक देने पर इसमें से मधुर स्वर निकलता है। अब आता है पुंगी। यह वाद्य एक विशेष विशेष प्रकार के तुम्बे से बनता है। तुम्बे का ऊपरी हिस्सा लंबा और पतला तथा नीचे का हिस्सा गोल होता है। तुम्बे के निचले गोल हिस्से में छेद देकर जो है छेद कर दो नलियाँ लगाई जाती हैं। इन नलियों में स्वरों के छेद होते हैं। अलगोजे के समान ही एक नली में स्वर कायम किया जाता है और दूसरे से स्वर निकाले जाते हैं। कालबेलियों का यह प्रमुख वाद्य यंत्र है। कालबेलिया वगैरह जो है वो इसको प्रयोग करते हैं पुंगी का। फिर आता है नगाड़ा। यह दो प्रकार का होता है, एक छोटा और बड़ा। छोटे नगाड़े के साथ नगाड़ी भी होती है। इसे लोक नाट्यों में सहनाई के साथ बजाया जाता है। लोक नृत्यों में नगाड़े की संगत के बिना रंगत ही नहीं आती। बड़ा नगाड़ा धातु की लगभग चार पांच फुट गहरी अर्ध अंडाकार कुंडी को भैंसे की खाल मढ़कर चमड़े की डोरियों में कसा जाता है। देखिए, पहले युद्ध वगैरह होते थे तो उनमें जो है इस प्रकार से ये बड़े बड़े नगाड़े बजाए जाते थे, आपने फिल्मों में या देखा होगा। इसे बम या टामक भी कहते हैं। यह युद्ध के समय रणभेरी के रूप में बजाया जाता है। ये जैसे अभी आपको बताया था पहले अभी। इसे लकड़ी के डंडों से बजाया जाता है और बहुत तेज आवाज आती है इसकी, कई कोस तक इसकी आवाज सुनाई देती है जब ये बजता है नगाड़ा। इसके बाद आता है ढोल। तो ढोल जो सिंपल ढोलकियां जो होती है घरों में, ये भी कोई जैसे फंक्शन हो या जैसे राजस्थानी लोकवाद्यों में ढोल का प्रमुख स्थान है। यह लोहे या लकड़ी के गोल घेरे पर दोनों तरफ चमड़ा मढ़कर बनाया जाता है। इस पर लगी रस्सियों को कड़ियों के सहारे खींचकर इसे कसा जाता है। वादक इसे गले में डालकर लकड़ी के डंडों से बजाता है। जैसे शादी ब्याह वगैरह होते हैं तो वहाँ ढोलक बजाने वाले होते हैं। कोई भी गेस्ट आता है तो जो ढोलक वाला अगर बैठा होगा तो वो खड़ा होकर फिर से ढोल बजाने लग जाएगा। तो ये तो आपने रोजमर्रा के जीवन में देखे होंगे। फिर आता है मांदल।
यह मिट्टी से बनी मांदल का आकार ढोलक जैसा होता है। इस पर हिरण या बकरी की खाल बड़ी होती है। यह वाद्य भीलों और गरासियों का प्रमुख वाद्य है। तो मांदल जो है किसका बना होता है? मिट्टी से। इस पर हिरण या बकरे की खाल मडी होती है और भीलों और गरासियों का क्या है? यह प्रमुख वाद्य यंत्र है। इसके बाद आता है चंग। तो ये कब बजाया जाता है? क्या होली के अवसर पर बजाया जाता है। ये लकड़ी के गोल घेरे से बना होता है। इसके एक तरफ बकरे की खाल मडी होती है। इसे दोनों हाथों से बजाया जाता है, इसे ढप भी कहते हैं। फिर आता है चौदहवां है खंजरी। यह ढप का लघु आकार है। ढप की तरह इस पर भी चमड़ा मडा होता है। इसे कामड़, भील और काल बेलिया आदि बजाते हैं। तो ये आपका हो गया कंप्लीट। सारे वाद्य यंत्र जो हैं, कौन सा किसका बना होता है, क्या क्या इसकी विशेषताएं होती है और ये चारों में से किस कैटेगरी में आता है, अवनत है, सुशीर है, तत् है, घन है। तो ये ये पॉइंट आपको ध्यान में रखने हैं। फिर इसके बाद में आता है कि इसके अलावा भी राजस्थान में अनेक लोकवाद्य प्रचलित हैं, जैसे मोरचंग, चिकारा, तुरही, खड़ताल, मंजीरा, झांझ, कांसी की थाली, बांकिया, भूंगल, मशक, ताशा, नौबत, धौंसा, ढोलक, ढेरू आदि उल्लेखनीय हैं। तो ये सब देखिए कि जो वीडियो मैंने बना रखा है जिनके बारे में बता रहा हूँ, वो वीडियो आप जरूर देखिएगा। इतनी सुंदर शॉर्ट ट्रिक है कि उसके बाद में आप कभी जीवन में कोई सा भी इनमें नहीं भूलेंगे कि कौन सा किस में आता है। फिर किसी की कोई विशेषता है, जैसे किसी के बाल बकरी के बने हुए हैं, कोई बकरे के, कोई हिरण के, कोई घोड़े के बाल, तो वो एक्स्ट्रा चीजें हैं, वो थोड़ी थोड़ी आप देख करके इनको कंप्लीट कर सकते हैं। फिर आता है प्रमुख लोक नृत्य। मस्ती, उल्लास और आनंद के अतिरेक में भी कई थिरकनी क्या है, नृत्य हैं। जब आदमी खुश होता है तो वो क्या करता है, वो नाचता है। तो इसी प्रकार से हमारे कई लोक नृत्य हैं जो स्पेशली कई मुख्य स्थान की वजह से कई स्थान पर फेमस हैं कि पूरे राजस्थान में इस स्थान का ये लोक नृत्य प्रसिद्ध है, इसका ये प्रसिद्ध है, यहाँ की ये विशेषता है, ये नृत्य जो है वो सिर्फ महिलाएं करती है, ये सिर्फ पुरुष करते हैं, ये दोनों करते हैं। तो इस प्रकार के कई लोक नृत्य हैं और उनके बारे में अब हम पढ़ने वाले हैं। सबसे पहला आता है इसमें गेर नृत्य। गोल घेरे में इस नृत्य की संरचना होने के कारण यह घेर और कालांतर में क्या कहा जाने लगा, गेर। तो पहले देखिए क्या है, दरअसल गोल घेरे में किया जाता है इसलिए इसको घेर कहते थे, और यही घेर जो है ये समय के साथ साथ क्या कहलाया जाने लगा, घेर। तो आप खुद बोल करके देखिए, घेर बोलना आसान लगता है या घेर बोलना आसान लगता है? घेर बोलना आसान लगता है। तो यही इसी को हिंदी में कहते हैं मुख सुख।
कि मुँह को जो शब्द बोलने में ज़ोर आता है, थोड़ी तकलीफ़ होती है, वो समय के साथ साथ वो अपने आप ही ईजी वर्ड जो है वो यूज़ होने लग जाता है। तो गोल घेरे में करते थे, इसलिए इसको घेर नृत्य करते थे। यही भविष्य में समय के साथ साथ क्या कहलाया जाने लगा? घेर नृत्य। होली के दिनों में होता है, कहाँ? मेवाड़ और बाड़मेर में। इस नृत्य की सारी प्रक्रिया और पद संचालन तलवार युद्ध और पट्टेबाजी जैसा जैसा युद्ध करते हैं, उस तरह के रूप में रखा जाता है। केवल कौन करता है? केवल पुरुष करते हैं। मेवाड़ और बाड़मेर में गेर नृत्य की मूल रचना एक प्रकार की है, किंतु नृत्य की लय, चाल और मंडल में अंतर होता है। अंतर होता है। देखिए, जो संरचना यही है गोल घेरे में, दोनों में, लेकिन जैसे थोड़ा लय, चाल, ताल, उसमें थोड़ा सा फ़र्क होता है। दूसरा आता है गिंदड़ नृत्य। यह शेखावाटी का लोकप्रिय नृत्य है। सुजानगढ़, चूरू, रामगढ़, लक्ष्मणगढ़, सीकर और इसके आसपास के क्षेत्रों में यह नृत्य किया जाता है। तो मूल रूप से कहाँ का है? शेखावाटी का गिंदड़ नृत्य। नगाड़ा इस नृत्य का प्रमुख वाद्य यंत्र होता है। इसमें नर्तक अपने हाथ में छोटे डंडे लिए होते हैं। नगाड़े की ताल के साथ इन डंडों को टकराकर नर्तक नाचते हैं। जैसे जैसे नृत्य गति पकड़ता है, नगाड़े की ध्वनि भी तीव्र होती जाती है। इस नृत्य में विभिन्न प्रकार के स्वांग भी निकाले जाते हैं, जिनमें साधु, शिकारी, सेठ सेठानी, दूल्हा दुल्हन, ये कई कहानियाँ टाइप इस तरह से होते हैं। नाटक जो है, इनका मंचन किया जाता है। और गिंदड़ देखिए, कई कहते हैं कि जो गिंदड़ जो चलती है, वो कई बार एक एक महीना दो दो महीना तो ये हर गाँव का अपना अपना होता है सिस्टम कि वो इसको कितना लंबा चलाते हैं, कितने दिन क्या क्या प्रोग्राम होते हैं। तो मूल रूप से ये कहाँ का है? शेखावाटी का है गिंदड़ नृत्य। फिर इसके बाद में देखिएगा तीसरा आता है चंग नृत्य। यह पुरुषों का नृत्य है। इस नृत्य में हर एक पुरुष के पास चंग होता है और यह चंग बजाता हुआ गोल घेरे में नृत्य करता है। नृत्य करते हुए लय के साथ चंग बजाते हुए नर्तक अपने स्थान पर चक्कर लगाता है। इसमें चंग के साथ बांसुरी का भी प्रयोग होता है। इस नृत्य में धमाल और होली के गीत गाए जाते हैं और इस नृत्य में अंग संचालन काफ़ी मनोहारी होता है। ये देखिए, ये सब नृत्य जो चंग और ये सब हम बता रहे हैं, ये सब शेखावाटी साइड के नृत्य हैं। तो चंग ये देख रहे हैं आप चित्र में, इस तरह से साथ में बजाते हुए नृत्य किया जाता है। फिर आता है डांडिया। यह मारवाड़ का लोकप्रिय नृत्य है। गेर, गिंदड़ और डांडिया तीनों ही नृत्य जो हैं वो वर्ताकार हैं। डांडिया नृत्य में पुरुषों की टोली हाथ में लंबी छड़ियाँ लेकर नाचती है। इसमें शहनाई और नगाड़ा बजाया जाता है। नर्तक आपस में डांडिया टकराते हुए घेरे में नृत्य करते हैं। तो ये भी गोल घेरे में किया जाने वाला नृत्य जैसे गेर है, गिंदड़ है और डांडिया है। तो तीनों ही जो है वो नृत्य वर्ताकार होते हैं। इसके बाद में देखिए नेक्स्ट आता है ढोल नृत्य। ढोल नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध है? जालोर का प्रसिद्ध है। यह भी पुरुषों द्वारा किया जाता है। इसमें एक साथ चार या पाँच ढोल बजाए जाते हैं। इसमें पहले मुख्य ढोल बजाता है, फिर अन्य नर्तक। कोई मुँह में क्या लेकर? तलवार, कोई हाथों में डंडे लेकर, कोई रुमाल लटका कर इत्यादि नृत्य करते हैं। यह नृत्य प्राय कब किया जाता है? विवाह के अवसर पर किया जाता है। इसमें आपसे प्रश्न जो पूछा जाएगा वो चूंकि ये जो क्षेत्रीय नृत्य हैं तो उनमें आता है ये, तो ढोल नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध है? जालोर का प्रसिद्ध है। किसके द्वारा किया जाता है? पुरुषों के द्वारा। तो ये पॉइंट जो है इसमें महत्वपूर्ण है जो कि एग्जाम पूछा जाता है। फिर आता है अग्नि नृत्य। धधकते अंगारों पर किया जाने वाला यह नृत्य जसनाथी संप्रदाय के लोग करते हैं। इस नृत्य में नर्तक कई बार अंगारों के ढेर को नाचते हुए पार करता है। इतना ही नहीं, ये नर्तक उन अंगारों को कभी हाथ में उठाते हैं, मुंह में डालते हैं और कभी-कभी झोली भरकर नाना प्रकार के कर्तव्य करते हैं। नर्तक अग्नि से इस प्रकार खेलते हैं जैसे अंगारों से नहीं फूले से खेल रहे हों। यह नृत्य भी पुरुषों के द्वारा किया जाता है। तो ये अग्नि नृत्य है। और ये देखिए कहाँ किया जाता है, दरअसल बीकानेर के अंदर एक स्थान है कतरियासर। तो कतरियासर में जसनाथी संप्रदाय के जो अनुयायी हैं वो ये अग्नि नृत्य करते हैं। नेक्स्ट आता है बम रसिया। ये कहाँ का है? अलवर भरतपुर क्षेत्र का है। इस नृत्य में एक बड़े नगाड़े का प्रयोग किया जाता है। देखिए जो बम है वो तो कहते हैं नगाड़े को, और रसिया जो है वो जो गीत गाया जाता है उसको कहते हैं रसिया। इसमें दो आदमी बड़े डंडों की सहायता से बजाते हैं और नर्तक रंग बिरंगे फूंदों और पंखों से बंधी लकड़ी को हाथों में लिए उसे हवा में उछालते हुए नाचते हैं। वाद्य यंत्रों में नगाड़े के अलावा थाली, चिमटा, ढोलक, खड़ताल और मंजीरा आदि का प्रयोग किया जाता है। नृत्य के साथ होली के गीत और रसिया गाया जाता है। बम यानी नगाड़े के साथ रसिया गाने से नृत्य का नाम बम रसिया प्रसिद्ध हो गया। क्वेश्चन आपसे क्या पूछेगा, बम रसिया कहाँ का प्रसिद्ध है? अलवर भरतपुर क्षेत्र का। ये बम क्या है? ये नगाड़े को कहते हैं। रसिया जो है वो गीत को कहते हैं। और मुख्य रूप से यही है होली के अवसर पर जो है ये किया जाता है। फिर आता है घूमर नृत्य। ये कहाँ का है? ये पूरे राजस्थान का लोकप्रिय है। यह नृत्य मांगलिक अवसरों और पर्वोत्सवों पर जो है किया जाता है। यह महिलाओं का नृत्य है। घूमर किसका है? महिलाओं का। इसमें लहंगा पहने स्त्रियां जब चक्कर लेकर गोल घेरे में नृत्य करती है तो उनके लहंगे का घेर और हाथों का लचकदार संचालन देखते ही बनता है। तो ये है घूमर नृत्य। और एक सॉन्ग भी है, गाना भी है घूमर घूमर करके, अभी थोड़े दिन पहले कोई मूवी में था। तो घूमर नृत्य है ये। तो ये आपका हो गया कंप्लीट। अब फिर उसके बाद में कौन सा नौवां नृत्य आता है? तेरह ताली नृत्य। दरअसल ये मंजीरे बांधे जाते हैं तेरह, और उनको आपस में जो बजाते हुए ये नृत्य किया जाता है। किसका है तेरह ताली नृत्य जो है किसका है? कामड़ जाति का।
यह नृत्य ही ऐसा है जो बैठकर किया जाता है। इसमें स्त्रियाँ अपने हाथ पैरों में मंजीरे बाँध लेती है और फिर दोनों हाथों से डोरी से बंधे मंजीरों की द्रुत गति की ताल और लय से शरीर पर बंधे मंजीरों पर प्रहार करती हुई विविध प्रकार के भाव भंगिमा में प्रदर्शित करती है। यह चंचल और लचकदार नृत्य देखते बनता है। पुरुष तंदूरे की तान पर मुख्यतः रामदेव जी के भजन गाते हैं। तो अब ये तेरह ताली नृत्य जो है मुख्य रूप से किसके द्वारा किया जाता है? महिलाओं के द्वारा बैठ करके किया जाता है, मंजीरे बाँध लिए जाते हैं। तेरह, उनको आपस में बजाते हुए जो है ये नृत्य किया जाता है, हाथों पर बाँध करके उनसे पांवों पर जो बंदे होते हैं उन पर प्रहार करते हैं। और जो पुरुष हैं वो रामदेव जी के भजन गाते हैं तंदूरे की तान पर। तो ये तेरह ताली नृत्य हो गया। फिर आता है भवई नृत्य। यह नृत्य किसके लिए प्रसिद्ध है? जो अलग अलग जो भाव भंगिमाएँ होती है अलग अलग तरह के जो करतब होते हैं। यह उदयपुर संभाग में अधिक प्रचलित है। अनूठी नृत्य अदायगी, शारीरिक क्रियाओं के अद्भुत चमत्कार तथा लयकारी इसकी मुख्य विशेषताएँ हैं। तेज लय के में सिर पर सिर पर सात आठ मटके रखकर नृत्य करना, यह आप एक चित्र देख सकते हैं भवई नृत्य का। ज़मीन पर पड़े रुमाल को मुँह से उठाना, गिलासों पर नाचना, थाली के किनारों पर नृत्य करना, तलवार की धार पर नृत्य करना, कांच के टुकड़ों पर नृत्य करना और नुकीली किलों पर नृत्य करना इस नृत्य को रोमांचक बनाता है। तो ये इस भवई नृत्य की विशेषताएँ हैं और ये एक व्यवसायिक नृत्य भी बन चुका है। मतलब अगर पैसे दे करके और जो भी है वो आप ये नृत्य करवा सकते हैं, कोई भी अवसर हो। तो ये हो गया भवई नृत्य। फिर इसके बाद में आता है गौरी नृत्य। यह मेवाड़ में भीलों द्वारा किए जाने वाला प्रसिद्ध नृत्य है। मांदल और थाली की थाप पर गौरी नृत्य में कई स्वांगों का प्रदर्शन होता है। और ये देखिए, ये चलता है लगभग चालीस दिनों तक। राई और बुढ़िया इसके प्रमुख पात्र हैं। राखी के दूसरे दिन यानी भाद्रपद की एकम से चालीस दिनों तक यह नृत्य किया जाता है। इस अवधि में गौरी नृत्य करने वाले ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करते हैं, व्यसनों से दूर रहते हैं, हरी शाक नहीं खाते और ज़मीन पर सोते हैं। गौरी नृत्य जो है माँ गौरजिया यानी माँ पार्वती यानी गौरी की आराधना के लिए किया जाता है। चालीस दिनों के बाद गलावण और वलावण की रस्म के साथ गौरी नृत्य को विराम दिया जाता है। यह नृत्य सिर्फ़ पुरुषों द्वारा किया जाता है और महिला पात्र भी इसमें क्या बनते हैं, पुरुष ही बनते हैं। तो ये गौरी नृत्य देखिए चालीस दिनों तक चलता है और ये एक स्थान पर भी नहीं होता, अलग अलग गाँवों में जाकर के वहाँ ये किया जाता है, चालीस दिनों तक चलता है। और जो भी पूरा ये लोग साथ साथ में नृत्य करते हुए चलते हैं तो उनका रहने का सब खर्चा जो है, जिस गाँव में ये करते हैं उसी गाँव के लोग उठाते हैं।
तो ये है गवरी नृत्य। अब आता है कालबेलिया। राजस्थान में सपेरा जाति का यह एक प्रसिद्ध नृत्य है। इसमें शरीर की लोच और लय, ताल पर गति का मंत्रमुग्ध कर देने वाला तालमात देखने को मिलता है। आपने जो गुलाबो सपेरा का नाम सुना होगा, वो यही नृत्य जो है उनकी वजह से ये नृत्य फेमस है। अधिकतर इसमें दो बालाएं अथवा महिलाएं बड़े घेरे वाला घाघरा और घुंघरू पहनकर नृत्य प्रस्तुत करती हैं। नृत्यांगना काले रंग की कशीदाकारी की गई पोशाक पहनती है, जिस पर कांच, मोती, कोड़ियां, कपड़े के रंगीन झालर आदि लगे होते हैं। नृत्य में पुरुषों द्वारा पुंगी और चंग बजाई जाती है, दूसरी महिलाएं गीत गाकर संगत देती हैं। मारवाड़ अंचल में यह नृत्य काफी लोकप्रिय है। हाल ही में इस नृत्य को यूनेस्को द्वारा सूचीबद्ध किया गया है। तो ये आपका कालबेलिया नृत्य कंप्लीट हो गया, गौरी नृत्य कंप्लीट हो गए, जो मेरे मैंने स्थानीय नृत्य हैं। इसके अलावा कच्छी घोड़ी नृत्य, कंजर बालाओं का चक्री नृत्य, चरी नृत्य और चिरमी नृत्य भी आकर्षक हैं। तो ये सब सारे मेन मेन चीज़ें आपकी कंप्लीट हो गई। ये मेलेर, संगीत, मेहंदीर, सांजीर, ये राजस्थानी संस्कृति में और मोहकता प्रदान करते हैं। ये सब चीज़ें हैं जो कि आप आर्ट कल्चर में राजस्थान पढ़ते हैं। राजस्थान संगीत संस्थान जयपुर, राजस्थान संगीत नाटक अकादमी जोधपुर, जयपुर कथक केंद्र जयपुर, भारतीय लोक कला मंडल उदयपुर, रविंद्र मंच जयपुर, पश्चिमी सांस्कृतिक केंद्र शिल्पग्राम उदयपुर, जवाहर कला केंद्र जयपुर, राजस्थान ललित कला अकादमी जयपुर और कई संग्रहालय हमारी लोक संस्कृति के वाहर और संरक्षक हैं। तो यहाँ पर इन जगह पे मंचन किया जाता है इन सब का, विशेष विशेष अलग अलग अवसरों पे। तो ये आपके लिए पैराग्राफ बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसमें कौन सा कहाँ कहाँ है। जैसे राजस्थान संगीत नाटक अकादमी का है जोधपुर में, जयपुर कथक केंद्र ये जयपुर में है, भारतीय लोक कला मंडल का है उदयपुर में, पश्चिमी सांस्कृतिक केंद्र शिल्पग्राम ये कहाँ है उदयपुर में, जवाहर कला केंद्र जयपुर में। तो इस प्रकार से ये नाम भी आप सबको ध्यान में रखने हैं कि कौन सा संस्थान कहाँ कहाँ है। अब देखिएगा, अब आती है शब्दावली। ख्यात क्या है? इतिहास। परिसर का मतलब क्षेत्र, पर्यटक भ्रमण करते लोग, मांगलिक यानी शुभ और भावज यानी भाई की पत्नी यानी भाभी। भाग ए को भाग ब से सुमेलित कीजिए। अब ये जीण माता, कैला देवी, त्रिपुरा सुंदरी, जमुआई माता और करणी माता, आपको इनमें मिलान करना है, तो कीजिए मिलान। देखिए सबसे पहले बात करते हैं जीण माता। जीण माता कहाँ हो जाएगी? सीकर के रेवासा धाम में। कैला देवी कहाँ हो जाएगी? करौली में। त्रिपुरा सुंदरी बांसवाड़ा, जमवाई माता जयपुर में जो रामगढ़ है, करणी माता बीकानेर के देशनोक में। तो ये सभी कंप्लीट होते हैं।
और ये जो बाकी क्वेश्चन है ये आपको सोल्व करने हैं सभी। आपको देखिए जो क्वेश्चन बताना है आंसर जिसका, वो ये है कि तीसरे क्वेश्चन का जवाब आपको कमेंट करके बताना है कि कैला देवी के मेले में कौन सा विशेष नृत्य किया जाता है। तो ये जवाब आपको बताना है, कैला देवी के मेले में कौन सा विशेष नृत्य किया जाता है। ये लिख के बताइएगा, टाइप करके बताना है, कमेंट करके बताना है। और जो वीडियो के शुरू में बताया था, क्वेश्चन आपसे पूछा था, उसका जवाब भी आपको कमेंट करना है। यह आज आपका सेवन्थ क्लास की जो पुस्तक है इसका इतिहास कंप्लीट होते हैं। और आठवीं क्लास की जो आप पुस्तक शुरू करेंगे उसका शेड्यूल मैं आपको बता दूंगा अभी जल्दी ही कि क्या उसका शेड्यूल रखना है। और आठवीं क्लास की पुस्तक में तो ज्ञान का भंडार है, जैसे जैसी ये हाई लेवल की कक्षाएं होती जा रही है, सिक्स से सेवन्थ, सेवन्थ से आप एट्थ पढ़नी है, फिर नाइन्थ आएगी, फिर टेंथ आएगी, उतना ही इनमें ज्ञान का भंडार भरा हुआ है। आप एट्थ क्लास की किताब में देखेंगे हिस्ट्री में कि दुनिया भर का ज्ञान का भंडार है एट्थ क्लास में, नाइन्थ क्लास में उससे भी ज्यादा और टेंथ क्लास में उससे भी ज्यादा। तो एक एक चैप्टर के अंदर कई कई क्वेश्चन जो हैं वो सीधे सीधे एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इसी प्रकार इसी उत्साह के साथ जो है वो लगातार पढ़ते रहिएगा। और इसके अलावा वीडियो को लाइक जरूर किया कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो मिलते हैं जल्दी ही एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।